नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, ये जो आपको दिख रहा है, ये सकलेंट फैमिली का ही एक पौधा है। आपको जिसको भी किसी को इसका नाम मालूम होगा तो ज़रूर बताना। मुझे मालूम है कि मेरे किसी न किसी फ्रेंड को तो नाम पता ही होगा इसका। तो आप सर्दियों में भी सकलेंट्स को डिवाइड करके लगा सकते हैं, लीव्स से लगा सकते हैं। मैंने अपनी बोरो टाइल्स लगाई है, जाली बीन्स लगाई है लीव्स से और कटिंग से भी लगाई है। और ये जो प्लांट है ये लीव्स से भी हो जाता है, एक पत्ती से भी आप इसके कई ढेरों प्लांट बना सकते हैं। और ये पौधा तो मेरा मदर प्लांट है, तो इसे देखिए मैंने आज डिवाइड किया है ये, तो मैं डिवाइड करके इसे लगा रही हूँ। और ये मैंने इसकी सॉइल मिक्स तैयार कर रखी है। इसकी सॉइल वेल ड्रेन लेनी है। किसी भी सकलेंट्स के लिए हम सॉइल लेते हैं तो वेल ड्रेन होनी चाहिए। मैंने अपने आज तक जितने भी सकलेंट्स लगाए हैं सब में अपने गार्डन सॉइल ली है, उसमें या गोबर की खाद डाली है या किचन वेस्ट कंपोस्ट डाला है और कुछ भी नहीं डाला है। और मेरे सकलेंट्स हमेशा अच्छे चलते हैं। कोई ना कोई तो ख़राब हो ही जाता है, ऐसे सबके होते हैं, लेकिन मैं सिर्फ इसमें गार्डन सॉइल ही लेती हूँ। लेकिन आपको ये ध्यान रखना है, अगर आपकी गार्डन की सॉइल अच्छी नहीं है, भुरभुरी नहीं है, तो आपको, आप उसमें रेत मिला सकते हो। लेकिन हमारे गार्डन की सॉइल तो काफ़ी अच्छी, काफ़ी भुरभुरी है, तो मुझे रेत मिलाने की ज़रूरत नहीं होती। बस इसमें मैं जो भी मेरे पास होता है किचन वेस्ट कंपोस्ट या फिर गोबर की खाद, मैं उन दोनों में से एक ही डाल देती हूँ। ये मैंने डिवाइड करके तीनों प्लांट लगा लिए हैं। और आप इस पौधे को विंटर में तो डायरेक्ट धूप में रख सकते हैं, फुल सनलाइट में, लेकिन गर्मियों में आपको सेमी शेड में रखना होगा इसको। और वाटरिंग का ख़ास ध्यान रखना होगा। कोई भी सकलेंट्स होता है तो हमें उसमें ओवर वाटरिंग नहीं करनी होती है। बहुत ही कम में तो बीस बीस दिन हो जाते हैं सर्दियों में, मैं पानी नहीं डालती। और आप देख रहे होंगे कि इसका कलर ऐसा हो गया है, तो ये धूप की वजह से हो गया है। सारे सकलेंट्स धूप में अपना कलर चेंज कर देते हैं, जैसा आपको दिख ही रहा होगा। और पॉट साइज़ की बात करूँ तो आपको इसके लिए आप जितने छोटे पॉट में लगाएंगे सही रहेगा, क्योंकि कोई भी सकलेंट्स होता है उनकी रूट्स ज़्यादा फैलती नहीं है, बहुत ही कम वो रहती है। तो आप इसे सेलो पॉट में भी लगा सकते हैं। जब इसकी ग्रोथ अच्छी हो जाए या काफ़ी बड़ा हो जाए आपका, जैसे ये काफ़ी बड़ा हो रखा है प्लांट, तो इसके लिए थोड़ा बड़ा पॉट लिया हुआ है। बाकी जैसे जब छोटे-छोटे होते हैं, क्योंकि इनकी ग्रोथ बहुत धीरे-धीरे बढ़ते हैं। और बात करें फर्टिलाइज़र की, तो मैं अपने सकलेंट्स में जितने भी मेरे सकलेंट्स हैं उनमें सिर्फ़ और सिर्फ गोबर की खाद का लिक्विड फर्टिलाइज़र डालती हूँ। आपके पास जो भी फर्टिलाइज़र हो आप वो डाल सकते हैं। मेरे सकलेंट्स तो गोबर की खाद में जो मैं उनका लिक्विड फर्टिलाइज़र बना के डालती हूँ, उसमें उनकी ग्रोथ काफ़ी अच्छी रहती है और अच्छे से बढ़ते हैं, बहुत ही अच्छी ग्रोथ रहती है उनकी। दोस्तों, वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए और आपके प्यार और स्नेह के लिए दिल से बहुत बहुत धन्यवाद।